नमस्कार, एक बार फिर हाजिर हैं हम आप सभी के लिए लेकर सत्ता का संग्राम। दर्शकों, आज बात होगी uttar pradesh की पूरी सियासी हलचल पर और कार्यक्रम का जो शीर्षक रखा गया है, जो टाइटल रखा गया है कि बड़ी कठिन डगर है पनघट की भैया। जो सत्ता की जो चाबी है वो तो फिलहाल बीजेपी के पास है, लेकिन उस चाबी को लेकर जो ताला खोलने की जो कोशिशें हर कोई कर रहा है, ओम प्रकाश राजभर साहब भी कर रहे हैं, आर एल डी भी कर रही है, सपा बसपा तो है ही, इस बार कांग्रेस भी है और प्रियंका गांधी जी तो है ही है। तो इसी पर चर्चा करेंगे कि क्या बीजेपी, जिसका कैडर इतना मजबूत नजर आ रहा है, जो केंद्र से लेकर राज्य तक सत्ता की सियासत पर विराजमान होकर मीठा लड्डू खा रही है, क्या उसको हराने के लिए सपा छोटे छोटे दलों के साथ मिलकर उनसे लड़ाई लड़ पाएगी? क्या बसपा अकेले उनसे लड़ पाएगी, या फिर ओम प्रकाश राजभर छोटे छोटे पूर्वांचल में जो दल लेकर घूम रहे हैं टोली बनाकर, क्या उनसे लड़ पाएंगे? या फिर किसान आंदोलन और पूरा जो जाट समुदाय है उसे लेकर आर एल डी जो है पश्चिमी uttar pradesh में कोई भी छोटा बहुत भी बदलाव लाने में संभव हो पाएगी? तो इसी मुद्दे पर आज चर्चा करेंगे, इसी मुद्दे पर आज बहस करेंगे कि क्या ये सब मिलकर बीजेपी की जो हवा पानी है उसे बंद करने का काम कर पाएंगे, क्योंकि हवा है हवा है बह रही है आसमान में, ये कई दफा सुना है हमने इस जहान में, लेकिन क्या इस हवा को, क्या इस हुक्का पानी को बंद करने का काम कर पाएंगे? क्योंकि राकेश टिकैत साहब भी पूरी एंट्री के साथ है। राकेश टिकैत साहब का रोल क्या है वो बखूबी लोगों को पता है, लेकिन राकेश टिकैत साहब अब पूरा you know पूरा का पूरा बोरिया बिस्तरा लेकर अब uttar pradesh की राजनीति में पूरी चमक धमक के साथ प्रस्तुत किए जा चुके हैं। प्रकाश में सामने है, स्पॉटलाइट पूरी राकेश टिकैत साहब के ऊपर है। राकेश टिकैत साहब ने कसम खा ली है कि बीजेपी की सरकार को गिराना है और फिर किसान को बचाना है। हालांकि यह साफ नहीं किया कि बीजेपी की सरकार गिरने से किसान कैसे बचेगा और सपा के आने से किसान कैसे फ्लरिश होगा, इसको तो लेकर कुछ नहीं कहा, लेकिन है तो है ही है। इसके साथ ही एक और नए शख्स की एंट्री हुई है जो बहुत ही धमाकेदार मानी जा रही है, क्योंकि वो कैंची लेकर आए हैं। कैंची है वोट काटने की कैंची, जो वोट कटवा आते हैं उसी की तरीके से एक बार फिर आ चुके हैं सभी के अपने ओवैसी साहब। तो असदुद्दीन ओवैसी साहब जो है वो भी uttar pradesh की राजनीति में एंट्री मार चुके हैं और उनकी एंट्री से सभी लोग बड़ा परेशान हो जाते हैं। बीजेपी तो उनको दूसरे कहते हैं कि बी टीम है, लेकिन बीजेपी कहती है कि अरे भैया ये बी टीम हमारी नहीं है, ये दरअसल एक्स वाई जेड टीम है जो अचानक से आती है, लेकिन विपक्ष जो है वो परेशान है, क्योंकि सब एजेंडे पे काम होता है। देखिए, राजनीति का जो खेल है वो दूर से लगता है कि हाँ ठीक है, इसमें जन सरोकार के मुद्दों की बात होगी, एक मैनिफेस्टो आएगा जिस पर बातचीत की जाएगी, लेकिन इन सब के पीछे एक पोथी पत्रा ही होता है। पोथी पत्रा में बाकायदा लिखा जाता है कि हाँ ठीक है, जाट चौबीस परसेंट, ठाकुर बारह प्रतिशत, ब्राह्मण इतने प्रतिशत। अब लगा लो भैया, एक बयान के बाद कितने जाट फंसेंगे, कितना ब्राह्मण फंसेगा, कितना दलित फंसेगा, ये सारा का सारा जो है जातिगत पूरी रणनीतियां हैं, पूरा मैथमेटिक्स है। अब मैथमेटिक्स में कौन कितना निपुण है ये तो समय बताता है, लेकिन दो हज़ार बाईस का जो चुनाव है वो सामने नजर आता है। इसी मुद्दे पर आज बहस करने के लिए कि भैया डगर जो है वो कितनी ज्यादा परेशान करने वाली है, इसमें कितने कितने गड्ढे हैं और जो गड्ढे हैं उनके नाम क्या है, इसी पर बातचीत के लिए, चर्चा के लिए आज मेरे साथ कुछ मेहमान जुड़ेंगे, उनसे आपका तारुफ करा देता हूं। सबसे पहले भूदेव शर्मा साहब हैं, कांग्रेस से हैं। राहुल तलान साहब हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। अकरम सिद्दीकी साहब हैं, सपा नेता हैं, और मनिंदर पांडे साहब हैं, बीजेपी के प्रवक्ता हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमको ज्वाइन करने के लिए। ठीक है, आप सभी को मेरी आवाज मिल पा रही है क्लियरली। सबसे पहले तो आऊंगा मैं समाजवादी पार्टी के नेता अकरम सिद्दीकी साहब पर। साहब कैसे हैं आप, ये बताइए पहले।
आवाज नहीं आ रही है।
जी अकरम साहब, अब आपको मेरी आवाज मिल रही है?
आवाज मिल रही है मेरी? आवाज
ठीक है अकरम साहब, अब आपको मेरी आवाज मिल पा रही है? एक बार फाइनल क्लियर करता हूं।
सही है, सही है। आप
चलिए ठीक है, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है शायद, इसलिए आवाज नहीं जा रही है। जी ठीक है,
आवाज आ रही है आपकी आवाज?
आ रही है मेरी आवाज?
जी हाँ जी हाँ, आवाज आ रही
ठीक है, तो ये बताइए भैया अकरम कि एक तरफ सामने खड़ी है बीजेपी, तीन सौ सत्तर पर वोट मांगेगी, राम मंदिर बनने जा रहा है वोट मांगेगी, इसके साथ ही वैक्सीनेशन को लेकर बड़े बड़े आंकड़े हैं, वोट मांगेगी, पार्टी मजबूत है, वोट मांगेगी, तीन सौ पच्चीस से अब तो कह रहे हैं कि साढ़े तीन सौ पार कर देंगे, हम तो वोट मांगेंगे। आप कैसे लड़ेंगे? क्या है आपके पास? कौन सा वो ध्रुव का पत्ता है जो आखिरी में आप फेंकने वाले हैं?
है। समाजवादी पार्टी पार्टी रही है तो वोट मांगेंगे, जा रहा है तो वोट मांगेंगे।
अकरम जी की आवाज क्लियर नहीं आ पा रही है।
राम मंदिर पे हो गया, ये अभी तक के आंकड़े हैं।
जी बिल्कुल अकरम साहब, शायद आपकी आवाज जो है टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से शायद मेरे तक साफ नहीं आ पा रही है।
इसके जो है।
आपको थोड़ी देर के लिए विश्राम देंगे, आराम देंगे। अब राहुल तालान साहब भी हमारे साथ हैं, भूदेव शर्मा जी भी हमारे साथ हैं, मनिंदर पांडे साहब भी हमारे साथ हैं। भूदेव शर्मा जी पर आते हैं। भूदेव शर्मा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है साफ?
जी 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 सर बिल्कुल।
आ रही है भूदेव जी?
हाँ जी बिल्कुल क्लियर आवाज आ रही है।
ठीक है, बहुत क्लियर आ रही है और बहुत क्लैरिटी के साथ अब अब आप uttar pradesh के चुनावों में जो है एंट्री मार चुके हैं। लेकिन यह बताइए कि जितना परेशान मैं देखता हूं, जब मैं हम लोग निकलते हैं, फील्ड पर निकलते हैं, जब हम खेत खेत जाते हैं, खलियान खलियान जाते हैं, गांव देहात सड़क पट्टी जाते हैं, तो हम एक चीज देखते हैं कि सपा वाले जो हैं और इसके साथ साथ जो बसपा वाले हैं वो बड़ा परेशान है कि असदुद्दीन ओवैसी आ रहे हैं, लेकिन वो उतना ही परेशान क्यों नहीं है कि प्रियंका गांधी जी आ रही हैं।
देखिए, सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि ओवैसी साहब तो ये पूरे देश के लोगों को पता है कि वो भारतीय जनता पार्टी की ही बी टीम है। और रही बात सपा और बसपा की, तो मैं ये क्लियर कर
अच्छा, ये बी टीम का थोड़ा क्लियर करिएगा, एक minute, sorry to interrupt you, एक मिनट क्लियर करिएगा, ये बीजेपी की बी टीम कैसे हो जाती है?
बिल्कुल मैं मैं मैं
आप लोग एक तरफ कहते हैं कि बीजेपी जो है वो मुसलमानों के खिलाफ है, इधर असदुद्दीन साहब जो है वो तो मुसलमानों का नेता अपने आप को बताते हैं, तो ये बी टीम कैसे हो गई इनकी?
वही वही चीज मैं क्लियर करने वाला हूं कि जिस तरह से वो धर्म के आधार पर जो ध्रुवीकरण करते हैं कि जो मुसलमानों को भारतीय जनता पार्टी का डर दिखाया जाता है और उनका ध्रुवीकरण करने की कोशिश की जाती है, उससे फिर हिंदुओं का ध्रुवीकरण होता है। वही काम सपा करती है और वही बसपा करती है। इसीलिए आज इनको जाति गत आंदोलन कर, सभा करने की जरूरत पड़ रही है। कोई ब्राह्मण सभा कर रहा है, कोई दूसरी सभा कर रहा है, लेकिन कांग्रेस पार्टी जो आज देश के ज्वलंत मुद्दे हैं वो उनके ऊपर बिल्कुल गंगा जी में डुबकी लगा नहीं सकते क्या?
आप भी तो गंगा गंगा जी जाकर डुबकी लगा रहे हैं,
लेकिन हम चुनाव में क्या गंगा जी में डुबकी लगाने के नाम पे वोट मांग रहे हैं?
तो ब्राह्मण सभा कर नहीं सकते क्या?
हम चुनाव में केवल मुद्दों के ऊपर, अगर जो आप देखिए, आप ये देखिए कि आज देश किन परिस्थितियों से गुजर रहा है।
ब्राह्मण सभा कर नहीं सकते क्या? ऐसा मत करिए, ऐसा मत करिए।
उन्नीस आप सुनिए, उन्नीस सौ सत्तर से पहले जब uttar pradesh के जो हालात थे, जिस समय uttar pradesh पूरे देश में सर्वाधिक राजस्व देने वाला राज्य हुआ करता था, और उन्नीस सौ सत्तर के बाद जब सपा की, बसपा की और बीजेपी के साथ गठबंधन में और अकेले बीजेपी की जो सरकारें बनी है, उसमें जो उत्तर प्रदेश के हालात हुए हैं, उसमें जो जिस तरह के हालात uttar pradesh के हुए हैं, आज गरीब देशों की, गरीब राज्यों की श्रेणी में आ गया।
हम्म अच्छा, आपको उन्नीस सौ सत्तर में पता था?
और ये इस समय बेरोजगार युवा अगर uttar pradesh में रोजगार मांगने जाता है तो लाठियां बरसाई जाती हैं, किसान आंदोलन कर रहे हैं, मजदूर अगर अपने घरों के लिए पैदल जाते हैं तो उन पर लाठियां बरसाई जाती हैं। तो जिस तरह का माहौल आज चाहे uttar pradesh हो या पूरे देश में, uttar pradesh में क्राइम रेट आज पूरे चरम पे है, सबसे अधिक है।
अभी आप
महिलाओं के प्रति जो अपराध बढ़ रहे हैं वो पूरे देश में सर्वाधिक uttar pradesh में है। तो पूरा देश आज एक बार फिर कांग्रेस की तरफ देख रहा है कि क्योंकि कांग्रेस पार्टी ही सड़क से लेकर संसद तक, चाहे वो छात्रों की आवाज हो, बेरोजगार युवाओं की आवाज हो, मजदूरों की, किसानों की आवाज को हमारे नेता राहुल गांधी जी उठा रहे हैं। और पूरे देश ने देखा है कि कोरोना के समय जब चाहे uttar pradesh के नेता हो या हमारे देश के मंत्री, केंद्रीय मंत्री या प्रधानमंत्री हो, गृह मंत्री हो, सभी अपनी जान बचा करके अपने घरों में बैठे हुए थे और हमारी भारतीय युवा कांग्रेस के सिपाही, राहुल गांधी जी के सिपाही अपनी जान पर खेलकर अपने देश के लोगों की, विदेश के लोगों की भी, एम्बेसी वाले लोग भी हमसे सहायता मांग रहे थे और बीजेपी के लोग भी मांग रहे थे और दूसरी पार्टियों के, उनकी हम सहायता कर रहे थे। ये बात पूरे देश ने देखी है। तो इसलिए इस देश के सारे लोग, सारे युवा जान चुके हैं और एक बार फिर से युवाओं का रुझान कांग्रेस पार्टी की ओर, राहुल गांधी जी की ओर देख रहे हैं। निश्चित रूप से uttar pradesh में कांग्रेस की सरकार बनेगी प्रियंका गांधी जी के नेतृत्व में।
पूरा देख राहुल गांधी जी की तरफ देख रहा है, लेकिन कैप्टन अमरिंदर सिंह नहीं देख रहे, सिद्धू जी नहीं देख पा रहे। खैर उस पर नहीं जाएंगे, uttar pradesh तक सीमित रहते हैं। ये बताइए, आपने कहा कि सपा, बसपा, इन सब लोगों ने uttar pradesh के साथ बड़ा बुरा हाल कर दिया, uttar pradesh का, uttar pradesh को लूट लिया, क्राइम रेट बढ़ गया इनकी चक्कर में। तो दो हज़ार सत्रह में क्या मेमोरी लॉस हो गया था? दो हज़ार सत्रह में क्यों सपा के साथ आकर आप चुनाव लड़ लिए?
मैं वही बताना चाहता हूं कि जिस तरह से दो हज़ार चौदह के बाद एक माहौल बनाया गया, मुसलमानों को डर दिखाया गया, हिंदुओं को डर दिखाया गया पाकिस्तान का, हिंदुओं को डर दिखाया गया मुसलमानों का, उनको एक दूसरे का ध्रुवीकरण किया गया और ये लोगों को, बेरोजगार युवाओं को झूठे सपने दिखाए गए कि आपके खाते में पंद्रह लाख रुपए आएंगे, आपको इतने रोजगार मिलेंगे, लेकिन वो सारे वादे अब ध्वस्त हो चुके हैं।
नहीं नहीं, दो हज़ार सत्रह में मेमोरी लॉस हो गया था क्या? दो हज़ार सत्रह में सपा के साथ क्यों गए, ये सवाल है।
वही मैं मैं वही चीज आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि देखिए, इन लोगों ने जो ध्रुवीकरण किया, पूरे देश के लोगों, पूरे देश के लोग, पूरे देश के युवा ये जान चुके हैं कि किस तरह से उनको बेवकूफ बनाया गया, उसका वोट बैंक में केवल वोट की राजनीति की।
कोशिश नहीं करिए, बता दीजिए।
आज इनको दूसरे जातियों के सम्मेलन करने की जरूरत पड़ रही है। कांग्रेस तो नहीं, कांग्रेस एक सभी धर्मों को लेकर के चलने वाली पार्टी है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सभी जाति के लोगों को, सभी वर्गों को लेकर के चलती है। हम केवल जो मुद्दे हैं उन पर चुनाव लड़ते हैं। ये देखते हैं हम हार रहे हैं या जीत रहे हैं, लेकिन हम इस देश को बनाने का काम करते हैं, इस देश को तोड़ने का काम नहीं करते या देश के लोगों को आपस में लड़वाने का और बांटने का काम नहीं करते हैं। हमको जनता का जनमत स्वीकार है, हार स्वीकार है, लेकिन वो काम नहीं करेंगे जिससे इस देश के लोगों को हानि हो, इस देश को हानि हो।
ठीक है, ठीक है, मिल गया आपका, आपका कहना मैं समझ गया। ठीक है, चंदन टीका लगाएंगे आप लोगों को। ठीक है, समाजवादी पार्टी के अकरम साहब हमारे साथ थे, पहले आवाज क्लियर नहीं थी। अकरम साहब आप बोलिएगा जरा, आपका एक बार आवाज चेक कर लेता हूं ऑडियो। अकरम साहब आपकी आवाज में बड़ा तकलीफ देना है।
आवाज मिल रही है?
हाँ, अब दोबारा बोलिएगा।
ये आवाज।
मिल रही है आपको? क्लियर आ रही है
बहुत दबा दी गई आपकी आवाज। ये बीजेपी, कांग्रेस, बसपा सब एक साथ आ गए, आपकी आवाज दबी सी मालूम चल रही है।
आवाज? आ रही है? तो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, लेकिन ये षड्यंत्र उसका कामयाब नहीं हो पाएगा।
ठीक है, चलिए ठीक। अकरम साहब, थोड़ा सा दिक्कत आ रही है आपकी आवाज में, इसलिए थोड़ा सा और थोड़ा सा रोकूंगा आपको। भूदेव शर्मा जी हो गए, इसके साथ ही हमारे साथ जो है मनिंद्र पांडे भी हैं, बीजेपी से प्रवक्ता है। मनिंद्र जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। आप थोड़ा सा देर भाई लेकिन आए तो दुरुस्त आए, बहुत बहुत स्वागत है आपका। पांडे साहब, आवाज आ रही है?
हेलो हेलो,
हाँ पांडे साहब, आवाज आ रही है मेरी?
मेरी आवाज आप तक जा रही है क्या?
हाँ हाँ, बड़ी शानदार तरीके से आ रही है। सत्ता की आवाज है, कहां दबने, कहां रुकने और कहां ठहरने वाली है।
हेलो, मेरी आवाज आप तक जा रही है क्या?
ठीक है, चलिए, शायद मेरी आवाज आप तक नहीं आ रही मनिंदर जी।
हेलो,
चलिए ठीक है, एक बार मैं कहूंगा एक बार विजुअल्स चला दीजिए, विजुअल्स दिखा देते हैं एक बार कि, और उस पर फिर चर्चा कर लेते हैं। जी बिल्कुल, आ रहा हूं, आप पर आ रहा हूं। मनिंदर जी, आपको मेरी आवाज नहीं मिल रही शायद।
हाँ अब आ गई, आप बोलिए।
ठीक है ठीक है, चलिए मनिंदर साहब, ये बताइए कि भैया कांग्रेस तो कह रही है सीधे सीधे कि आप भैया धर्म की राजनीति करते हैं, आपने जो किया लोगों को डराने का काम किया, हिंदुओं को डराया कि मुसलमान कुछ कर देंगे, मुसलमानों को डराया कि हिंदू कुछ कर देंगे, सबको डरा डरा के इतना आपने भय पैदा कर दिया कि सारा वोट झोली में कर लिया। तो अब आप जो हैं आने वाले चुनाव में लोगों को डराने जा रहे हैं, धमकाने जा रहे हैं, या क्या करने जा रहे हैं? अगर इनकी नजर से देखें तो, अगर आप इनको समझा सके तो कांग्रेस और सपा को।
देखिए, पहली चीज तो ये कि आप इस चैनल पे जितने भी हमारे समाजवादी पार्टी के, कांग्रेस के एवं अन्य दलों के जो भी भाई लोग हैं, भैया लोग, उन सभी का हार्दिक अभिनंदन। आपका भी भाई साहब, आपने आमंत्रित किया, आपको भी हार्दिक अभिनंदन करेंगे। ये जो आ, हम आ, दो हज़ार बाईस का चुनाव हो या आगे आने वाला दो हज़ार चौबीस का चुनाव हो या पिछला दो हज़ार सत्रह या उन्नीस का चुनाव हो, हम जितने भी चुनाव में आ रहे हैं केवल एक विषय को लेकर आ रहे हैं, वो है विकास का, सबका साथ और सबका विकास। आपको मैं बताऊं भाई साहब कि मैं अभी अपने उन्नाव जनपद का एक हसनगंज मंडल है,
और सपा का विकास।
हम्म
भाजपा का प्रत्येक कार्यकर्ता अपने अपने बूथ पे अपने अपने कार्यकर्ताओं के बीच में लगातार संघर्ष कर रहा है, जनता के साथ में काम कर रहा है, उनके सुख दुख में उनके साथ में काम कर रहा है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी एवं हमारे मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी जी की जो योजनाएं हैं, उन योजनाओं में चाहे बेरोजगारी का हो, चाहे सो स्वास्थ्य संबंधित चीजों को हो, अभी आप अभी दो अभी दो हमारे कोरोना जैसी एक घातक बीमारी जो जिसमें हम सभी लोग, पूरा देश उससे पीड़ित रहा, भारतीय जनता पार्टी के कई मंत्री मर गए, कई हमारे यहाँ कार्यकर्ता मर गए, लोगों के बीच में जा जाकर दौड़ दौड़ के उन लोगों ने काम किया। इनमें से कोई भी कार्यकर्ता बताइए, कांग्रेस का कोई कार्यकर्ता दिखाई पड़ा हो, समाजवादी पार्टी का कोई कार्यकर्ता दिखाई पड़ा हो, बहुजन समाजवादी पार्टी का कोई कार्यकर्ता दिखाई पड़ा हो।
अच्छा ठीक है, आपको उनके नहीं दिखते थे, उनको आपके नहीं दिखते थे। चलिए समाजवादी पार्टी पर आएंगे। अकरम सिद्दीकी साहब,
हमारी पहले तो आवाज नहीं आ रही है।
नहीं नहीं आपकी आवाज तो बुलंद हो गई अब, चलिए बात करिएगा। तो अकरम साहब ये बताइए कि इनके पास तो तीन सौ सत्तर का पूरा एक वो है कि तीन सौ सत्तर हमने हटा दी, देखिए इनके पास राम मंदिर भी है, इनके पास कैडर भी मजबूत है, इनके पास जो इनके छोटे छोटे ब्रांच भी है ना, छोटी छोटी किसी जिले के अंदर इनके जो छोटे छोटे कार्यालय हैं वो भी गुलजार हैं। आप कैसे इनसे लड़ पाएंगे? आप मानते हैं कि इनसे कहीं ना कहीं लड़ाई मुश्किल है?
लगातार
चलिए ठीक है, मैं ठीक है ठीक है ठीक है अकरम अकरम साहब, मैं पी सी आर टीम से कहूंगा कि एक बार फिर से इनको कनेक्ट करने की कोशिश करिए, क्योंकि आवाज की जो समस्या है वो बढ़ती ही चली जा रही है, कम तो होने का नाम नहीं ले रही। खैर, अब हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक भी हैं जिनका नाम है राहुल तालान। राहुल तालान साहब राहुल तालान साहब ये जानना चाहूंगा कि बीजेपी जो है बीते सालों में हमने देखा है कि मजबूत होती ही चली गई है। जैसा कि मैंने बताया कि हम छोटे जिलों में, यूपी के छोटे जिलों में भी जाएं, फर्रुखाबाद की बात करूं या फिर कहीं की भी बात, जालौन की बात करूं, महराजगंज की बात करूं, हम लोग जाते हैं वहां पर देखते हैं कि छोटे छोटे जो इनके कस्बे हैं वहां भी अगर इनका कार्यालय है तो वो भी गुलजार नजर आता है, भीड़ भाड़ दिखती है, व्यवस्था दिखती है, इनके पार्टी कार्यकर्ता यूपी के चप्पे चप्पे पर है। तो ऐसे में अब आज के परिप्रेक्ष्य की बात करूं तो समाजवादी पार्टी या फिर बहुजन समाज पार्टी इनसे लड़ाई लड़ने के लिए कितनी तैयार है?
देखिए, बीजेपी के पास निश्चित तौर पे सबसे अच्छा संगठन है, बूथ लेवल के कार्यकर्ता हैं और मंडल, मंडल के बाद फिर पूरी की पूरी टीम है, बूथ तक जिसकी टीम हो, पन्ना प्रमुख हो, तो निश्चित तौर पे उनके पास एक पूरा कैडर है, जिससे वो लड़ाई लड़ सकते हैं, बहुत मजबूती से लड़ सकते हैं। बाकी जैसा बीजेपी का कैडर है इस वक्त, वो पूरे देश में किसी भी पार्टी के पास नहीं है, ये सच्चाई है। देखिए, इश्यूज अलग हो सकते हैं कि इश्यूज पे लड़ा जाए तो हो सकता है कि समाजवादी पार्टी अच्छा परफॉर्म कर दे, बसपा अच्छा परफॉर्म कर दे, लेकिन संगठन के स्तर पे देखेंगे तो संगठन बीजेपी का बहुत ज्यादा मजबूत है। ना सपा का कोई संगठन है, ना बसपा का कोई संगठन है। बीजेपी अपने बूथ पे जितने भी लोग हैं उनको सत्यापित कर रही है, बाकी कोई पार्टी ऐसी नहीं है जो ये सत्यापन का कार्यक्रम चला रही हो कि बूथ पे उसके लोग हैं, पन्ना प्रमुख उसके हैं या नहीं है, या वो किसी और नाम से बोलते हो, लेकिन और कोई पार्टी ऐसी मजबूत स्थिति में दिखाई नहीं देती है। तो बीजेपी अगर जो कहीं घिरती है uttar pradesh में, तो इश्यूज पे गिरती है, किसानों के मुद्दे पे गिरती है। और अब जो ये कुछ विवाद हुआ था नोएडा में भी मूर्ति को लेके, एक एंशिएंट महाराज थे, सम्राट थे, उनकी मूर्ति को लेके दो समुदाय में विवाद हुआ, तो निश्चित तौर पे बीजेपी के लिए, हाँ जी हाँ जी, दादरी में हुआ था, और वो निश्चित तौर पे बीजेपी के लिए डैमेजिंग होगा।
सम्राट मिहिर भोज को लेकर। हाँ,
अगर जो आप पार्टी के तौर पे बीजेपी को देखेंगे तो बीजेपी सबसे ज्यादा मजबूत है। किसान आंदोलन थोड़ा आ, मुश्किल में डाल सकता है बीजेपी को आगामी चुनावों में, लेकिन जैसे आज की चर्चा है कि वो अमरिंदर सिंह से पता चल रहा है कि वो बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं, और अमरिंदर सिंह को बैकबोन माना जा रहा था इस किसान आंदोलन की। अगर अमरिंदर सिंह बीजेपी में आ जाते हैं तो उसको उसके भी डैमेज को कंट्रोल कर लेगी। तो निश्चित तौर पे बीजेपी से फिलहाल स्थिति में कोई ऐसा दिख नहीं रहा है, थोड़ा बहुत दिखती है समाजवादी पार्टी दिखती है कि हाँ वो लड़ाई लड़ने के लिए तैयारी कर रही है, बाकी कांग्रेस यूपी में कहीं दिखाई नहीं दे रही है, कोई ऐसा नहीं कार्यक्रम कर रही है कांग्रेस, ना सड़कों पे कांग्रेस बिल्कुल दिखाई दी है, बसपा बिल्कुल नहीं दिखाई दे रही है।
और तालान साहब,
बसपा का अपना वामसेफ के कैडर पे निर्भर कर रही है, वामसेफ उसको कितना।
ठीक है ठीक है, तालान साहब तालान साहब तालान साहब ये जानना चाहूंगा, देखिए सपा, बसपा या फिर कांग्रेस की बात करूं, इन सब के अपनी अपनी बातें हैं, अपने अपने तर्क हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग समझते हैं कि इनका जो फॉर्मूला है वो दरअसल ऐसे चलता है, एम वाई, मुस्लिम यादव, मुस्लिम ब्राह्मण, ऐसे करके फॉर्मूला, ऐसे करके गणित पर ये लोग काम करते हैं।
जी जी
तो अब असदुद्दीन ओवैसी जब आ गए हैं तो आपको लगता है कि जो मुस्लिम वोट के सहारे जो बहुत सारी पार्टियां जो इस पर नजर गड़ाए बैठी थी उनको कहीं ना कहीं नुकसान होने वाला है और बीजेपी को फायदा?
जी देखिए निश्चित तौर पे देखिए मुसलमान बीजेपी को वोट नहीं करता है, ये सच्चाई है, बीजेपी माने या नहीं माने, बीजेपी बोले कि भाई हमें करते हैं, लेकिन अगर जो आप बूथ लेवल का रिजल्ट कभी उसको देखेंगे और उसके एनालिसिस करेंगे तो पता चलता है मुसलमान बीजेपी को वोट नहीं करता है।
जी
तो निश्चित तौर पे जैसे मुसलमान उसको वोट करता है कि वो बीजेपी को कौन हराने वाला है और यूनाइट होकर वोट करता है। उस स्थिति में अगर जो असदुद्दीन ओवैसी आ जाते हैं और ओवैसी साहब आके उस वोट में कुछ वोट परसेंट काट लेते हैं और वो बीजेपी निश्चित तौर पे फिर बीजेपी एक मजबूत होकर उभरती है। देखिए अभी तक ये तो सच है इस देश में अपीजमेंट की पॉलिटिक्स चलती रही है, मुसलमानों को बहुत ज्यादा वेटेज देती रही हर एक पार्टी, उनको पता था कि सब पार्टी को मुसलमान यूनाइट होकर वोट करता है और जिसकी तरफ मुसलमानों का वोट जाता है उससे वो पार्टी को मजबूती मिलती है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, चलिए ठीक है जी बिल्कुल तालान साहब, बिल्कुल आपका जो वर्जन था मुझे मिल गया।
तो अब जब ये जी
मनिंद्र पांडे साहब के पास चलेंगे, बीजेपी से जो प्रवक्ता साहब है। मनिंद्र जी ये बताइए, ठीक है आपको मैं मानता हूं फायदा मिल जाएगा क्योंकि असदुद्दीन ओवैसी साहब आ गए हैं तो ठीक है, वो मुसलमानों के जो वोट हैं इधर उधर काट पीट के आपको बराबर कर देंगे, आपको फायदा पहुंचा लेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं जमीनी हकीकत की बात करें तो ब्राह्मण जो है वो नाराज हुआ है या नहीं हुआ है इस पर नहीं जाऊंगा, लेकिन बाकी जो विपक्षी पार्टियां हैं वो ब्राह्मणों को बड़ा साधने की कोशिश कर रही हैं।
देखिए, ब्राह्मण कहीं भी न कल कहीं गया था ना आज कहीं गया। मैं भी ब्राह्मण हूं और बहुत बड़ा मेरा ब्राह्मण परिवार है, ब्राह्मण समाज से मैं स्वयं हूं।
हम्म
सारे ब्राह्मण सब भारतीय जनता पार्टी के साथ में है। कहीं कोई भी व्यक्ति, कोई भी, चाहे ब्राह्मण ही नहीं, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे एवरीवन, जो भी भारत में राष्ट्रवाद के साथ में जुड़ा हुआ है, वो सभी भारतीय जनता पार्टी के साथ में। मैं बिल्कुल मानने के लिए नहीं तैयार हूं कि ब्राह्मण कहीं भी किसी भी तरफ, हाँ लोग अलग अलग तरीके से छलावे छल रहे हैं, लोग भारतीय जन लोग भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध अपनी अपनी षड्यंत्र, जिसके जितने पास जितने षड्यंत्र हैं, सारे षड्यंत्रों को लगाने के लिए लगा हुआ है। लेकिन हमारे साथ में मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी का आशीर्वाद है।
अच्छा ठीक है, चलिए, बहुत बहुत ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है आपका जी मैं समझ गया, आपकी बात समझ गया, आपकी बात समझ गया।
हम
आपका कहना है कि जो बाकी पार्टियां हैं वो छलावा कर रही हैं ताकि ब्राह्मण जो है आपसे इधर से उधर हो जाए, उनके उनको भ्रमित करने का काम कर रही हैं। ठीक है, कांग्रेस का कहना है कि भैया हम विकास के मुद्दे को लेकर सामने आ रहे हैं, समाजवादी पार्टी का कहना है कि हम भी विकास को लेकर सामने आ रहे हैं, लेकिन राहुल तालान साहब का कहना है कि असदुद्दीन ओवैसी जो आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं घाटा पहुंचाएंगे विपक्षी पार्टियों को और फायदा देंगे बीजेपी पार्टी को।
जी जी
तो आज समय की कमी के कारण यहीं रोकता हूं आप सभी को। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमको ज्वाइन करने के लिए।
धन्यवाद।
जी, तो ये जो कार्यक्रम था इसमें हम ये जानना चाह रहे थे और ये चर्चा थी, इसमें ये परिचर्चा कर रहे थे कि अब जैसे जैसे चुनाव सर पर आ रहा है, छह महीने से भी कम का वक्त बचा है, कुछ ही महीने बचे हैं, अभी थोड़े दिनों के बाद आपको सड़कों पर मोटरसाइकिल, गाड़ियां, झंडे, बैनर सब पटे दिखाई पड़ेंगे। तो ऐसे में सवाल ये था कि जब आप छोटे छोटे जिले, कूचे, कस्बे, सड़कों, मोहल्ले वहां जाते हैं तो बीजेपी के जो कार्यालय है वो चमन दिख रहे हैं, एकदम गुलजार दिख रहे हैं। तो ऐसे में क्या सपा, क्या बसपा, क्या कांग्रेस इनसे लड़ पाएंगी और क्या लड़ाई को मजबूती से सह पाएंगी? तो डगर कैसी है, डगर में कितने गड्ढे, कितने कांटे, क्या कुछ है, इसी पर आज पर चर्चा थी, इसी पर आज चर्चा थी। कल एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी सत्ता के संग्राम में, तब तक के लिए शुक्रिया।